बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हार्वर्ड एकेडमी की तरफ से आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम कोर्स पढ़ रहे हैं Principles of Marketing और ये कोर्स इक्वली एप्लीकेबल है बीबीए के लिए, एमबीए, एसीसीए, बाकी जितने कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं उनके लिए। आज हम अपना लेसन नंबर सेवन पढ़ेंगे। तो इसमें हमने आ, जो फोकस करना है वो marketing challenges in the twenty first century. हम जिस दौर में रह रहे हैं तो क्या वजह है आज इतनी जो मार्केटिंग है उसके लिए चैलेंजेस हैं, वो कौन से फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से जो प्रोड्यूसर है, जो कस्टमर है, उनका बिहेवियर काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है। आ, पहले जो प्रोड्यूसर होता था वो टोटली किन बेसिक प्रिंसिपल पे अमल करते हुए अपनी सेल्स को प्रमोट करता था। आज हम जब अपनी मार्केटिंग करना चाहते हैं तो हमें कौन से फैक्टर्स को जो लाजमी तौर पर कंसिडर करना पड़ता है, और ये फैक्टर्स हम अगर आठ से दस साल या पंद्रह साल पीछे बैक पे चले जाएं तो हमें क्लियरली जो पता चलता है कि आज वो चीज़ें जो हमारे पास मौजूद हैं उस वक्त जब इनकी गैर मौजूदगी में जो सेलर था वो कैसे अपनी मार्केटिंग करता था और चीज़ें सेल करता था। तो ये इंतहाई इम्पोर्टेंट जो है फैक्टर्स इसमें इन्वॉल्व हैं जिनको वन बाय वन कवर करना इंतहाई लाज़मी भी है कि हम समझ सकें कि मार्केट स्ट्रेटजी जो हैं वो किस तरीके से चेंज हुई हैं और चैलेंजेस किस तरीके से डेवलप होते जा रहे हैं। अगर हम इसके की जो फैक्टर्स हैं उन पे फोकस करें तो सबसे बड़ी वजह जो है ये ग्लोबल मार्केटिंग यानी कि ग्लोबल जो इंटरनेशनल मार्केट्स का वजूद में आ चुका है। यानी कि पहले बॉर्डर्स लिमिटेड होती थी, यानी कि एक प्रोडक्ट प्रोडक्ट बनती है तो वो विद इन कंट्रीज ज़्यादा सेल होती थी और बहुत शाज़ नादर ही कोई आपके जो है वो कस्टमर फॉरेन कंट्रीज से आते थे। अब क्या हो चुका है कि कंपनी जो कंपनीज़ हैं वो मल्टी नेशनल कंपनीज़ हो चुकी हैं, यानी कि एक जगह पे वो अगर एक चीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं तो दूसरी जगह पे वो मार्केट देखते हैं कि उसकी डिमांड कहाँ पे है। लोकल उसकी डिमांड नहीं भी तो वो प्रोडक्शन इस लिहाज से इस जगह पे करते हैं जहाँ पे उसकी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो, लेकिन उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी अपने कस्टमर के रेलिवेंट होती है। और जो ग्लोबल वेब है इसने आके जो इनोवेशन लेके आई है। और आ, अगर हम थोड़ा सा अरसा पहले चले जाएं तो हमें जब भी शॉपिंग करना पड़ती थी तो हमें मार्केट में जाना पड़ता था और हमें जाके डायरेक्टली शॉप से अपनी शॉपिंग करना पड़ती थी। अपना जो प्रोड्यूसर है, मैन्युफैक्चरर है, उससे होल सेलर बाय करता है और होल सेल से जो शॉपकीपर हैं वो जाके लेते हैं, जो रिटेल का बिज़नेस करते हैं, और हमें जो अपनी कंजम्पशन की चीज़ें जाके उनसे बाय करना पड़ती थी। जबकि आज हम अपने घर बैठे चीज़ें बाय कर सकते हैं। वो क्या वजह है?
अब आप सेल फ़ोन ओपन करते हैं तो आपके सोशल मीडिया देख लें, लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ जो आ चुकी हैं, फेसबुक है, टिकटॉक है, इसके अलावा आपकी यूट्यूब है, तो उस पर कितनी मार्केटिंग हो रही है और बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है मार्केटिंग पे एक्सपेंडिचर हो रहे हैं। फेसबुक पे लोग अपने जो एड्स हैं उनको प्रमोट करते हैं और आप एक दफ़ा सेल फ़ोन पे सर्च करें कोई चीज़, आपको मल्टीनेशनल मल्टीनेशनल कंपनीज़ के मल्टी फोरम पे आपको वही प्रोडक्ट मैनी जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो इवन के डिफरेंट कंट्रीज़ से जो है वो आपको एक जो है वो पेज पे नज़र आते हैं कि ये फ़लाँ प्रोड्यूसर है, इसका बिलोंग फ़लाँ कंपनी से, फ़लाँ कंट्री से है और इस इसकी प्रोडक्ट की ये फीचर्स हैं और ये चीज़ आप ऑर्डर करें तो आप किस तरह बाय कर सकते हो। आपने घर बैठे आप सेल फ़ोन से, कंप्यूटर से, लैपटॉप से यूजिंग डब्ल्यू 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 सर्विसेज आप उस पर एनालिसिस भी कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। तो कितनी चेंज है, क्या वजह है कि हमें इंटरनेट से एक्सेस मिल चुकी है, हम एक ग्लोबल विलेज की तरफ मूव कर चुके हैं। तो अगर हम जो मार्केटिंग में एक एक कंपेटिटर्स है या जो आपकी जो कंपेटिटर्स हैं, जो राइवल्स हैं, वो किस तरीके से आपको फोर्स करते हैं और आपकी जो मार्केटिंग है वो आपको किस तरीके से फोकस करना पड़ती है। तो इस लिहाज से जो पोर्टर है उसके फाइव फोर्सेस हैं, जो मॉडल है फॉर कंपटीशन, उसको अगर हम समझें तो हमें काफ़ी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। ये एक जो पिक्चर है इसमें हम अगर फोकस करें तो ये एक जो पिक्चर है हमें कंपटीशन की तरफ लेके जा रही है कि कंपेटिटर्स किस तरीके से रन कर रहे हैं, वो एक दूसरे से एक्सेल करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि rivalry among the competing firm in industry, यानी कि कपड़ा बनाने वाली अगर एक इंडस्ट्री है तो उसमें कितनी किस्म का कपड़ा बनता है, कितने मैन्युफैक्चरर्स हैं, तो वो एक इंडस्ट्री के राइवल्स हैं। फ़र्ज़ किया गर्मी के अगर ड्रेसेस आते हैं तो उसके कितने ही मैन्युफैक्चरर सामने आ जाते हैं और हर एक का एक अपना ब्रांड होता है और वो जितने एक इंडस्ट्री में ज़्यादा राइवल्स होंगे उतना ही उसमें सर्वाइव करना भी मुश्किल होगा, उतना ही उसमें कंपटीशन भी ज़्यादा हो जाएगा। इसके अलावा थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंट्स के एक मार्केट फ़र्ज़ किया इंडस्ट्री कपड़े की है, उसमें आप सालाना देखें कि कितने न्यू एंट्रेंट्स आते हैं, कितने न्यू जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो अपनी कंपनीज़ को लॉन्च करते हैं, टेक्सटाइल या इंडस्ट्री को लॉन्च करते हैं और वो उस कंपटीशन में शामिल होते हैं। तो ये रेशो डिपेंड करती है। अगर एक ऐसी इंडस्ट्री में आप काम कर रहे हैं जिस पे न्यू एंट्रेंट्स नहीं आते, नए लोग उसमें काम करने वाले इतने नहीं हैं, तो उस मार्केट में या उस जगह पे आपको मार्केटिंग करना भी आसान है, सर्वाइव करना भी आसान है। जबकि ऐसी जगह जहाँ पे एंट्रेंस की तादाद ज़्यादा है, बैरियर्स नहीं है, वो ईजिली इंटर हो सकते हैं, ईजिली एग्जिट कर सकते हैं, तो वहाँ पे कंपटीशन भी ज़्यादा होगा। इसके अलावा बार्गेनिंग पावर ऑफ जो है बायर्स के बाय हम किन से करते हैं। हम अगर फ़र्ज़ किया एक सिटी में जहाँ पे रहते हैं या गांव में रहते हैं तो हम देखते हैं कि अगर एक शॉपकीपर है तो हमारे पास एक ही ऑप्शन है, जो वो चीज़ जिस रेट पे भी दे हमने बाय करनी है। अगर वही प्रोडक्ट हमारे अड़ोस पड़ोस में ज़्यादा सारी शॉप्स हैं, हम मुख्तलिफ ऑप्शन है हमारे पास अवेलेबल हैं, मार्केट्स अवेलेबल हैं, तो फिर हमारे पास जो बायर है उसके पास बार्गेनिंग पावर आ जाती है, वो जाके पूछ सकता है और रेट पे बार्गेन कर सकता है। उसको पता होगा सेलर को, अगर मैं ये चीज़ इसको मुनासिब दाम पर सेल नहीं करूँगा तो वो दूसरे के पास चला जाएगा। तो आ, वहाँ पे मार्जिन कम से कम रखा जाता है जहाँ पे कंपेटिटर ज़्यादा होते हैं और बायर के पास ऑप्शन आ जाता है, वो बार्गेन कर सकता है। इस तरीके से bargaining power of supplier, some time जो है वो जो मैन्युफैक्चरर है उसके पास भी पावर आ जाती है कि वो जो उसका सप्लायर है जहाँ से वो चीज़ सप्लाई लेता है, रॉ मटेरियल लेता है, उससे भी बार्गेन कर सकता है। अगर उस चीज़ के सप्लायर बहुत ज़्यादा हैं और जगह जगह पे वो चीज़ पड़ी है जहाँ से वो बाय कर सकता है, यानी कि उसके सप्लायर काफ़ी सारे हैं जिसमें इंडस्ट्री काम कर रही है, मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, तो आ, उसको रॉ मटेरियल आसानी से और सस्ता मिलेगा और उसकी कीमत भी उसको कम पड़ेगी, क्योंकि सप्लायर जो है वो कोशिश करेगा कि डोर स्टेप पे डिलीवरी दे ताकि अपनी सेल को बढ़ाए। तो इससे फ़ायदा उठाएगा जो बायर है। अल्टीमेटली जो इंडस्ट्री है वो भी एक बायर हो जाती है सप्लायर का, तो वो उससे बार्गेन भी कर सकती है और उसका मार्जिन भी कम हो सकता है। अगर इस तरीक़ा से ऑप्शन ज़्यादा हों तो मार्केटिंग में और भी फ़ायदा हो जाता है, क्योंकि आपको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम पड़ती है, तो आप मार्केटिंग पे वो एक्सपेंडिचर कर सकते हैं। और इसके अलावा डिपेंड करता है कि अगर सप्लायर उसके कम है तो आपको वो सप्लाई आसानी से अगर नहीं मिलती तो वो जिस दाम पे भी बेचेगा तो वो मनापली कर सकता है, वो जिस रेट पे भी बेचेगा तो आप उससे बाय करने के मजबूर हैं, तो उससे आपको बाय करना पड़ेगा। इसके अलावा थ्रेट ऑफ सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट्स है। फ़र्ज़ किया हम जो घी इस्तेमाल करते हैं तो घी का कितनी वैरायटी है, आप डालडा इसमें कश्मीर है, इसमें जो हबीब है, इसमें जलीब है, इसमें कितनी कंपनीज आ जाती हैं, तो जिससे आप जाके बाय कर सकते हैं। यानी कि एक चीज़ आपके पास और वही प्रोडक्ट जो है, एक तो घी है, उसके बाद आप ऑयल की तरफ मूव कर सकते हैं, उसकी भी मल्टी जो है वो प्रोडक्ट्स होती हैं और उसके जो प्रोड्यूसर्स होते हैं आप उनसे बाय कर सकते हैं। तो जब आपके पास एक प्रोडक्ट के सब्सटीट्यूट हैं तो चांस होता है कि जो बायर है वो आपकी प्रोडक्ट को छोड़ के दूसरी उसकी नेमुल जो अल्टरनेटिव है जिसको आप सब्सटीट्यूट कहते हैं, वो अल्टरनेटिव प्रोडक्ट की तरफ चला जाएगा और अपनी ज़रूरत को पूरा कर सकता है। तो ये जो फैक्टर्स हैं ये आ, कहलाते हैं Porter's forces model of competition. तो ये सारे के सारे फैक्टर्स जो हैं कंपटीशन में बड़ा रोल अदा करते हैं। इसके बाद है थ्रेट ऑफ, ये सारी चीज़ें हम कर, कवर कर चुके हैं। इसके बाद द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जो हमारा ऑप्शन यहाँ पे आ गया कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जो रोल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने शुरू में भी आपसे डिटेल बताया कि जो डिजिट डिजिटलाइजेशन और कनेक्टिविटी है, इससे फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा हो चुका है, लोग कनेक्टेड हैं, जो प्रोड्यूसर के साथ कस्टमर प्रोड्यूस जो कनेक्ट हो चुके हैं ये थ्रू इंटरनेट, एक्स्ट्रानेट और इंटरनेट के जो सर्विसेज हैं उससे आप घर बैठे विदाउट विजिटिंग एनी मार्केट आप जो है वर्चुअल जो मार्केट्स हैं उनको आप विज़िट कर सकते हैं, लाइक दराज, अलीबाबा और इस तरह के ऑनलाइन वेबसाइट जो हैं उन पे आप विज़िट कर सकते हैं। उनके सेल्स बहुत ज़्यादा होती हैं और उनको भी मार्केटिंग के एक्सपेंसेस जो हैं काफ़ी कम पड़ते हैं, क्योंकि वो लोग एक वही एक्सपेंडिचर जब वो फिज़िकली मार्केटिंग करते हैं तो उनको ज़्यादा एक्सपेंडिचर करने पड़ते हैं लोगों को अवेयरनेस देने के लिए, जबकि वही कम खर्चे में वो अगर एक जगह पे ऐड देते हैं तो उनको कम खर्चे में ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट हो जाती है और उनके रेलिवेंट कस्टमर। अब देखें आप बार बार क्लिक कर रहे होते हैं तो आपको जो है गूगल वो मॉनिटर कर रहा होता है आपकी इंटरेस्ट कौन सी है, आप एजुकेशन के रिलेटेड जो है वो प्रोडक्ट्स को ज़्यादा लाइक करते हैं या एजुकेशन वेबसाइट को ज़्यादा विजिट करते हैं, इंटरटेनमेंट की वेबसाइट को ज़्यादा विजिट करते हैं, या फिर आप जो है ब्यूटी म्यूजिशियन और इस तरह की जितनी भी वेब वेबसाइट्स हैं आप किसको ज़्यादा विजिट कर रहे हैं, तो जो कस्टमर होते हैं उनका डाटा उनके पास वर्चुअली चला जाता है, तो आपको ऑटोमेटिकली वो कंपनीज डाटा बाय कर लेती हैं इस तरह की वेबसाइट को विजिट करने वालों को, जहाँ पे जिस तरह की प्रोडक्ट उनके पास होती है, और वो आपको डायरेक्ट ईमेल करते हैं और आई ईमेल के ज़रिए भी आप उस प्रोडक्ट को ऑर्डर करते हैं। तो इस तरीके से जो प्रोड्यूसर हैं, जो मार्केटर हैं, उनके पास भी ऑप्शन ज़्यादा आ चुके हैं कि वो अपने कस्टमर के साथ कनेक्टेड हो सकते हैं। इसके अलावा जो जो कंप्यूटर है, टेलीकम्युनिकेशन है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, इसने जो एक नया एक सेटअप बना दिया है जिसमें आप बड़ी कंपटीशन ज़्यादा हो चुका है। इसके अलावा जो इंटरनेट की दुनिया में आप जाते हैं तो आप टीवी, सेल फोन, मशीन्स या जो बाकी इंटरनेट से कनेक्टेड डिवाइसेस हैं उनके ज़रिए आपको भरमार आ जाती है एक जो एड्स की, और जो अपने सेलर होते हैं वो अपने प्रोडक्ट को सेल कर रहे होते हैं और अवेयरनेस आपको मिल जाती है और आप कनेक्ट भी हो सकते हैं और आसानी से अपने ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं और ईज़िली आपको वो चीज़ें डिलीवर भी हो जाती हैं। इस लिहाज से अगर हम बात करें तो जो इंटरनेट की दुनिया है, वर्ल्ड वाइड वेब जो है उसने किस तरीके से चेंजेस लाई। इंटरनेट मेन बेसिक है जिसने काफ़ी सारी इनोवेशन लेके आया। इसके अलावा न्यू एप्लीकेशन जो है उसमें इंट्रानेट है। इंट्रानेट क्या होता है कि डिपार्टमेंट की मुख्तलिफ जो जो सेम एक इंडस्ट्री के अंदर एक एक फॉर्म होती है, उसकी जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होती हैं वो कनेक्ट होती हैं। इंटरनेट है पूरी दुनिया के आपके जो सेलर और बायर को कनेक्ट करती हैं। एक्स्ट्रा नेट्स होते हैं कि आपकी कंपनी जो है जितनी आपके सेलर हैं, आपके बायर हैं, आपके सप्लायर हैं, उनको स्टेक होल्डर्स को एक जगह पे लेके आती है, वो एक्स्ट्रा नेट के ज़रिए आप जो है वो इकट्ठे हो सकते हैं। इसके अलावा मार्केट प्लेसेस बन चुकी हैं जहाँ पे आप जाते हैं अपने प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करवाते हैं और वहाँ पे लाइक दराज डॉट कॉम, तो उस पर आप जाके अपनी प्रोडक्ट को जो लॉन्च करते हैं तो आपके कई सारे कस्टमर जो है ऑटोमेटिकली उससे मिल जाते हैं। इसके अलावा बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो बढ़ चुकी हैं नई टेक्नोलॉजी की वजह से। तो इन टेक्नोलॉजी की एक तो आपको राइवल का एक फियर भी होता है, लेकिन इसके अलावा आपके प्रॉस्पर होने के, आपको ग्रो करने के चांसेस भी उतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये चैलेंजेस हैं जिनको आपको कंसिडर करना पड़ता है, और जो ट्रेडिशनल लेवल की मार्केटिंग थी उससे बाहर निकल के लेटेस्ट ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की जो मार्केटिंग है उसकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक आपको अपनी प्रोडक्ट को लेके चलना पड़ता है, आपको एक्सपेंडिचर करने पड़ते हैं, आपको जो टूल्स एंड टेक्निक्स और एप्लीकेशन हैं उनको जो है प्रमोट करना पड़ता है। तो आज का लेसन यहाँ पे क्लोज करते हैं। Thanks for watching. खुदा।